Hi friends, this is professor Kartik Trivedi watching me on my YouTube channel. आज बच्चों हम जो स्टार्ट करने जा रहे हैं वो एपिसोड नंबर 19 है, जिसका नाम है cascade refrigeration system. बहुत बार बच्चों GTU में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो cascade refrigeration system actually होता क्या है वो समझते हैं। तो कई बार ऐसी एप्लीकेशन होती है कि वहां पे आपको कूलिंग टेम्परेचर चाहिए -40 टू -50 के रेंज के अंदर। कहां पे होता है? मेडिकल एप्लीकेशन है, इंडस्ट्रियल एक्सप्लेनेशन है, एप्लीकेशन है, वहां पे आपको टेम्परेचर रेंज चाहिए होती है -40 टू -50 के इन बिटवीन। उस वक्त एक सिंपल वेपर कंप्रेशन साइकिल, एक single unit as efficiently वो काम नहीं कर पाता है। तो आप क्या करते हो कि दो वेपर कंप्रेशन साइकिल होती है उसका सीरीज कॉम्बिनेशन करते हो। एक का कंडेंसर है वो दूसरे के लिए, एक का इवेपोरेटर है दूसरे के लिए कंडेंसर की तरह काम करता है। तो when you require temperature range of -40 to -50 degree Celsius की कूलिंग रेंज आपको चाहिए, तब आप क्या करते हो, दो अलग अलग वेपर कंप्रेशन साइकिल होती है जिसमें दो अलग अलग रेफ्रिजरेंट होता है, उनका सीरीज कॉम्बिनेशन करते हो और जो आपका रेफ्रिजरेशन साइकिल बनती है उसको बोलता है cascade refrigeration cycle. बच्चों तो यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे दो अलग अलग वेपर कंप्रेशन साइकिल है। ये वेपर कंप्रेशन साइकिल है, इसको मैं लो टेम्परेचर सर्किट बोलूंगा, इसको हाई टेम्परेचर सर्किट बोलूंगा। ये जो आप देख रहे हैं lower temperature vapour compression cycle है, lower temperature vapour compression cycle, और इसको मैं बोलूंगा higher temperature vapour compression cycle. तो बच्चों आप यहाँ पे देख रहे हो कि ये lower temperature vapour compression cycle है, उसका कंप्रेसर, एक कंडेंसर, एक्सपांसर और इवेपोरेटर। इसी तरह से हाई टेम्परेचर का आप देख रहे हो कंप्रेसर, कंडेंसर, एक्सपांसर और इवेपोरेटर। अब ये दोनों है वो अलग अलग वेपर कंप्रेशन साइकिल है, लेकिन आपने क्या कि इस दोनों का कॉम्बिनेशन बनाया इस तरीके से। तो ये जो इसका इवेपोरेटर, इसका कंडेंसर, इसका इवेपोरेटर, दोनों का आपने कॉम्बिनेशन करा और जो चीज आपको मिली है उसको बोला जाता है कास्केड कंडेंसर। अभी मैं आपको समझाता हूँ किस तरीके से काम करता है। तो एक्चुअली बच्चों इसमें होता क्या है, आपको क्यों सीरीज कॉम्बिनेशन करना पड़ा मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पे आपको जो कूलिंग चाहिए होता है वो -40 टू -50 के रेंज में होता है। यहाँ पे आप देख रहे हो बच्चों कि यहाँ पे जो ये जो लोअर टेम्परेचर सर्किट है जहां पे रेफ्रिजरेंट यूज होता है वो होता है कार्बन डाइऑक्साइड। तो यहाँ पे जो बच्चों जो रेफ्रिजरेंट यूज हो रहा है that is CO2, carbon dioxide है। क्यों कार्बन डाइऑक्साइड है? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड फ्रीजिंग पॉइंट होता है -56.7 डिग्री सेल्सियस, यानी वो 56 डिग्री तक तो वो एफिशिएंटली काम कर सकता है। जब तक -56 डिग्री सेल्सियस है तब तो एफिशिएंटली काम कर पाएगा। और बच्चों इसकी हीट एब्जॉर्ब करने के लिए यहाँ पे हाई टेम्परेचर सर्किट है, उस हाई टेम्परेचर, ये आप जो वेपर कंप्रेशन साइकिल देख रहे हो उसमें जो रेफ्रिजरेंट यूज किया गया है उसका नाम है अमोनिया। सो यहाँ पे यूज होता है अमोनिया। अमोनिया का फ्रीजिंग पॉइंट कितना है? -77.8 डिग्री सेल्सियस। That means ये वो -77 तक वो एफिशिएंटली काम कर सकता है। तो बच्चों एक्चुअली होता क्या है कि आपको चाहिए होता है -40 टू -50 तक कूलिंग। Let us take एक एग्जांपल कि मैं यहाँ पे एक एग्जांपल लेता हूं कि यहाँ पे जो कूलिंग है वो -50 डिग्री सेल्सियस हम यहाँ पे अचीव कर रहे हैं। सो इस इवेपोरेटर में जो कूलिंग मिल रहा है वो -50 डिग्री सेल्सियस है, इतना हमें चाहिए। अब क्या होगा कि ये जो रेफ्रिजरेंट होगा बच्चों यहाँ से कंप्रेस होगा। सो कंप्रेस होगा तो इसका टेम्परेचर बढ़ेगा। तो मान लो ये मैंने एक एग्जांपल के तौर पे ले रहा हूं, कोई ऐसा ना समझे कि इसमें ही ऐसा ही होता है। I have taking one example so that आपको पता चले कि यहाँ पे हमने कॉम्बिनेशन क्यों करना पड़ा। तो बच्चों ये क्या होगा, -50। अब एक एग्जांपल लेते हैं कि यहाँ पे जो कूलिंग हो रहा है वो -50 डिग्री सेल्सियस हो रहा है या इतना हमें चाहिए। अभी ये -50 डिग्री सेल्सियस यहाँ पे कूलिंग करके ये जो रेफ्रिजरेंट है वो आगे जाएगा। यहाँ पे क्या होगा, कंप्रेसर है, उसका कंप्रेसर होगा, तो इसका टेम्परेचर बढ़ के मान लो ये हो जाएगा -20 डिग्री सेल्सियस होता है। यहाँ पे वो आया है -20 डिग्री सेल्सियस। अब इसकी हीट एब्जॉर्ब करनी पड़ेगी, तो इसकी हीट एब्जॉर्ब करने के लिए अब यहाँ पे कोई दूसरा रेफ्रिजरेंट नहीं चल सकता क्योंकि ऑलरेडी ये माइनस में है। अगर मैं कोई दूसरा रेफ्रिजरेंट यहाँ पे उसका हीट एब्जॉर्ब करने के लिए लूंगा तो वो क्या हो जाएगा, फ्रीज हो जाएगा। इसलिए यहाँ पे आपको ऐसा ही रेफ्रिजरेंट चाहिए। अब -20 इधर आएगा तो उसकी हीट आपको रिजेक्ट करवानी है, तो आपको ऐसा टेम्परेचर, यहाँ पे आपको ऐसा रेफ्रिजरेंट चाहिए जो उसका टेम्परेचर इससे भी कम हो। हीट कब रिजेक्ट होगी, तो वो यहाँ पे अगर -20 वाला रेफ्रिजरेंट है तो यहाँ से -20 से कम वाला रेफ्रिजरेंट होना चाहिए ना, जो माइनस में काम करता हो। इसलिए बच्चों यहाँ पे हमने अमोनिया लिया। मान लो कि ये -20 है तो यहाँ पे कितना होना चाहिए, मान लो कि यहाँ पे -15 होना चाहिए, तो ये ज्यादा होगा और ये कम होगा, तो ये अपनी हीट यहाँ पे ट्रांसफर करेगा -15 को, तब जाके फिर से अगेन साइकिल काम करेगा। आपको समझ में आ रहा है कि यहाँ पे -50 है, वो कंप्रेस होगा, कंप्रेस होके भी वो -20 पे जा सकता है। अब ज्यादातर बच्चे सोच रहे होंगे सर ये -50 -20 वेपर में कैसे जाएगा। बच्चों ये होता है प्रेशर के हिसाब से, सारा प्रेशर का खेल है। जब प्रेशर को आप चेंज कर देते हो आप वेपर में जा सकते हो कम टेम्परेचर में भी। तो बच्चों यहाँ पे -50 है, यहाँ पे -20। अब इसको हीट रिजेक्ट करवानी है आपको, इसकी हीट रिजेक्ट करवानी है तो आपको इससे भी कम टेम्परेचर चाहिए। तो इसका कम टेम्परेचर चाहिए, इसका मतलब यहाँ पे जो रेफ्रिजरेंट जो घूम रहा है, यहाँ पे जो रेफ्रिजरेंट सर्कुलेट हो रहा है उसका टेम्परेचर इससे भी कम होना चाहिए। इसलिए यहाँ पे आपने अमोनिया लिया है जिसका फ्रीजिंग पॉइंट है -77.8 डिग्री सेल्सियस। बच्चों तो मान लो कि यहाँ पे -15 है, तो अभी यहाँ पे हीट ट्रांसफर करेगा, अगेन वो ठंडा होगा यानी कि लिक्विड में कन्वर्ट होगा, एक्सपांशन में अगेन प्रेशर रिड्यूस होगा, यहाँ पे अगेन वो हीट एब्जॉर्ब करेगा और पूरी की पूरी साइकिल है वो चलती रहेगी। तो यहाँ पे बच्चों जो हीट आ रही है, यहाँ पे जो हीट बढ़ रही, कंप्रेस हुआ रेफ्रिजरेटर है, उसकी हीट कौन एब्जॉर्ब कर रहा है, ये इसका जो इवेपोरेटर है वो इस कंडेंसर की हीट एब्जॉर्ब कर रहा है। इसलिए इसको जो बोला गया जाता है उसको कास्केड कंडेंसर बोला जाता है। आपको समझ में आया कि यहाँ पे अलग अलग रेफ्रिजरेंट क्यों लिया जाता है। यहाँ पे माइनस में पूरी साइकिल काम करती है, तो ये माइनस है अपनी हीट रिजेक्ट, इससे भी कम टेम्परेचर चाहिए, इसलिए यहाँ पे अमोनिया लिया होता है बच्चों। तो इस तरह की साइकिल होती है, इसको बोला जाता है cascade refrigeration system. I hope बच्चों आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर ये लेक्चर पसंद आया तो please like, share and subscribe this video. Nice day, bye bye.